महावीर जयंती की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। भगवान महावीर के चरणों में मैं शत शत नमन करता हूं। भगवान महावीर ने केवल की प्राप्ति के लिए 12 वर्षों तक कठिन तपस्या की और जब उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ तो दुनिया में अपने उस ज्ञान का प्रकाश फैलाया। अपने ज्ञान से संसार को आलोकित किया। श्रम और समर्पण से जन कल्याण की ऐसी सीख भगवान महावीर ने हमें दी है जो आज भी दुनिया को एक दिशा देती है। अहिंसा परमो धर्म का महान संदेश दिया। उनका यह संदेश आज भी पूरी दुनिया के लिए आदर्श है। जीव मात्र के प्रति दया, करुणा और विनय भगवान महावीर के उपदेशों का सार तत्व है। इससे अधिक उदार और सहिष्णु दूसरी कोई भावना शायद ही संसार में कोई हो। भगवान महावीर ने आध्यात्म को त्याग से जोड़ा था। शरीर को स्वयं भले ही कष्ट हो जाए, लेकिन दूसरे प्राणियों को कष्ट न हो, दूसरे किसी जीव को कष्ट न हो, ऐसी भगवान महावीर ने परोपकारी दर्शन इस संसार को दिया। परोपकार का ये भाव आज भी पूरी दुनिया में हमारे देश की पहचान है और न सिर्फ हमारा बल्कि देश संपूर्ण विश्व के अंदर भगवान महावीर का संदेश और दर्शन आज भी दुनिया को दिशा देता है। उनकी शिक्षाएं सभ्य, समतामूलक, न्यायपूर्ण तथा मानवतावादी समाज की स्थापना का संदेश आज भी दुनिया के अंदर सबको नई दिशा देता है। आज इस शुभ दिवस पर हम सबका सामूहिक संकल्प करें कि हम भगवान महावीर के सेवा संदेश को जन जन तक लेकर जाएं, जरूरतमंदों और असहाय लोगों की मदद करें, उनकी सेवा करें। भगवान महावीर के सिद्धांत और उनके दिखाए गए मार्ग पर मानवता गतिशील रहे। आज दुनिया भौतिक उन्नति तो कर रही है, मगर भगवान महावीर से प्रेरणा पाकर नैतिकता आध्यात्मिक के शिखर पर पहुंचे, ये मेरी कामना है। सत्य, अहिंसा और अपरिग्रह की प्रतिमूर्ति महान जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर भगवान महावीर जी को पुनः शत शत नमन करता हूं तथा आप सभी जनों को पुनः एक बार महावीर जयंती की शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। जय जिनेन्द्र, जय महावीर।